हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए premiere pro tutorial में। फाइनली तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसे बहुत ही सिंपल एंड इंटरेस्टिंग टेक्निक्स जिन्हें यूज़ करके आप अपने वीडियोस की लुक एंड फील को और भी ज़्यादा cinematic बना सकते हो। जो भी टेक्निक्स मैं आज शेयर करूंगा, हो सकता है आपको ये सारे ही टेक्निक्स पहले से पता हो, हो सकता है आपको इनमें से कोई भी पता नहीं हो, और हो सकता है आपको पता हो बट आपने कभी ट्राई नहीं किया हो। तो इन that case आज ट्राई कर लेना। तो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग premiere pro के अंदर, और जैसा कि आप देख सकते हो टाइमलाइन में मैंने एक बहुत ही सिंपल सा फुटेज ऐड किया हुआ है जिसमें एक लो एंगल फॉलोइंग शॉट है। ठीक है, बहुत ही सिंपल और अच्छा शॉट है बेसिकली। आज मैं आपको जो पांच टेक्निक्स बताऊंगा उनमें से जो सबसे पहली टेक्निक है वो सबसे सिंपल और सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है स्लोइंग डाउन द फुटेज. अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ट्राई करो जब आप शूट कर रहे हो तो जितना ज़्यादा एफपीएस में शूट कर पाओ उतने ज़्यादा एफपीएस में शूट करना, ताकि आप उसे ईजिली स्लो कर पाओ। मिनिमम 60 एफपीएस में तो शूट ज़रूर करना। तो ये जो फुटेज है ये 60 एफपीएस है और जो मेरे टाइमलाइन का एफपीएस सेट है वो है 25 एफपीएस पे सेट है, ताकि जब मैं इसे स्लो करूँ तो वो चॉपी ना लगे, स्मूथ लगे। तो स्लो करने के लिए फुटेज को बहुत ही सिंपली हमें इस फुटेज को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पर जाना है स्पीड ड्यूरेशन में, और मैं इसकी स्पीड को सेट कर दूंगा 70% पे। ठीक है, क्लिक करेंगे ओके पर। अब मैं इसे प्रीव्यू करूँ तो बहुत ही सिंपली ये शुरू हो रहा है थोड़ा सा cinematic लगना। स्लो में फुटेजेस या वीडियोस अच्छे ही लगते हैं और ज़्यादा cinematic ही लगते हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट स्टेप। अब हमें क्या करना है, इसे स्टेबलाइज करना है, क्योंकि ये जो शॉट है इसमें हल्का सा एक विगल है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ज़्यादा नोटिसेबल है वो। तो इसे हम लोग स्टेबलाइज करेंगे। तो उसे करने के लिए अब हमने क्योंकि ये फुटेज को स्लो डाउन किया है तो स्पीड और स्टेबलाइजेशन हम लोग एक के ऊपर एक स्टैक नहीं कर सकते, मतलब इसी पर मैं डायरेक्टली नहीं डाल सकता स्टेबलाइज़र। तो इसे मैं पहले नेस्ट करूँगा, तो राइट क्लिक करूँगा और इसे हम करेंगे नेस्ट, मतलब जैसे हम लोग आफ्टर इफेक्ट्स में प्री कॉम्प करते हैं तो इसी तरीके से हम इसे नेस्ट कर देंगे। और फिर इसके ऊपर मैं डालूँगा वॉर्प स्टेबलाइज़र इस तरीके से। तो ये एनालाइज करना शुरू करेगा फुटेज को, कुछ सेकंड्स लेगा, बेसिकली डिपेंड करता है कि आपका कंप्यूटर जो है वो कितना तगड़ा है। तो यहाँ पर दिखा रहा है 15 सेकंड्स, और जो फ्रेम्स है इस कंप्लीट वीडियो के वो है 327, उसमें से 200 हो गए हैं, 250 होने आ गए हैं। और इस तरीके से आपको यहाँ पर टाइमिंग दिख जाएगा कि कितना टाइम ले रहा है ये इसे स्टेबलाइज करने के लिए। ओके, बूम। अब अगर मैं इसे प्रीव्यू करूँ तो आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ और स्टेबल शॉट लग रहा है पहले के मुकाबले, जो कि मुझे चाहिए भी। और ऑलरेडी दो ही, इन दो ही स्टेप्स को यूज़ करके आप देख सकते हो ऑलरेडी हमारा जो फुटेज है वो और भी ज़्यादा cinematic लगने शुरू हो रहा है। अब इसे हम हल्का फुल्का सा कलर करेक्ट करेंगे। अब कलर करेक्शन अपने आप में ही एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बट हम एक बेसिक कलर करेक्शन तो कर ही सकते हैं। तो उसे करने के लिए मैं सबसे पहले तो एक नया एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट करूँगा। इससे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा इसके ऊपर कुछ ऐसे। फिर हम इसे सिलेक्ट करेंगे, जाएंगे इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में या इफेक्ट्स में, इफेक्ट्स एंड प्रीसेट वो आफ्टर इफेक्ट्स की आदत हो गई है। और फिर मैं जाऊँगा वीडियो इफेक्ट्स, कलर करेक्शन, और यहाँ पे हमें मिलेगा लूमेट्रिक कलर। अब हो सकता है कि अगर आप बहुत पुराना वाला Premiere Pro का वर्जन यूज़ कर रहे हो तो उसमें ये इफेक्ट ना मिले, but I guess C C twenty nineteen से ये सब में अवेलेबल है। I am not I am not really sure, तो वो एक बार चेक कर लेना, ठीक है। तो कोई भी प्रॉपर्टीज़ में जाने से पहले मैं क्या करता हूँ, मैं हमेशा जाता हूँ कलर व्हील एंड मैच में, और यहाँ से मैं जो शेडोज़, मिड टोन्स और हाईलाइट है सबसे पहले मैं उसे ट्वीक करता हूँ। तो क्योंकि ये जो फुटेज है वो बहुत ज़्यादा ऑरेंजिश लग रही है, तो उसे फिक्स करने के लिए मैं इसे, इसके शेडोज़ को थोड़ा सा ब्लू टिंट में लेके जाऊँगा कुछ ऐसे, और जो कॉन्ट्रास्ट है वो भी मैं हल्की सी बढ़ा दूंगा कुछ ऐसे, और जो मिड टोन्स है उससे भी मैं हल्का सा ब्लूइश टोन में लेके जाऊंगा। फिर से मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ डिपेंडिंग ऑन द लुक. तो ये मुझे काफ़ी सही लग रहा है। और हाईलाइट्स में ज़्यादा मैं छेड़खानी नहीं करूँगा, इसे बस थोड़ा सा नीचे ले लूँगा इस तरीके से। तो अब इसे मैं अगर हाइड करके दिखाऊँ फ़र्क बिफोर आफ्टर, बहुत ही हल्का सा फ़र्क है, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत ऑरेंजिश लग रहा था। और एक चीज़ मैं क्या कर सकता हूँ, जाऊँगा बेसिक करेक्शन में और यहाँ पर टेम्परेचर है तो उससे मैं कम ज़्यादा करके देख सकता हूँ, तो इसे मैं हल्का सा कम कर दूंगा अराउंड देयर. एंड फिर जाएंगे ब्लैक्स में और इसे भी मैं हल्का सा कम कर दूंगा, जिससे ना हमें एक अच्छा सा कॉन्ट्रास्ट मिल जाएगा, ठीक है। जाएंगे क्रिएटिव में और इसे मैं हल्की सी एक शार्पन दे दूंगा अराउंड फाइव परसेंट की, और वाइब्रेंस को मैं बढ़ा दूंगा अराउंड टेन, ठीक है। अब ये जो चेंजेस है मैं ये बहुत ही रैंडमली कर रहा हूँ डिपेंडिंग ऑन द फुटेज, तो हो सकता है आपकी फुटेज, हो सकता है कि आप ऑब्वियसली आपकी फुटेज अलग ही होगी, तो आप अपने फुटेजेस के हिसाब से भी इसे चेंजेस कर सकते हैं। बहुत ही बेसिक सा कलर करेक्शन हमें ऐड करना है जिससे हमारी फुटेज जो है वो थोड़ी सी और cinematic लगना शुरू हो जाए। अब आप लोग को अगर मैं दिखाऊँ तो बिफोर आफ्टर काफ़ी अच्छे जो कलर्स है वो पॉप आउट भी हो रहे हैं, तो वो मुझे काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। और फिर मैं ऐड करूँगा हल्की सी विनिएटिंग, तो यहाँ पर जाएंगे विनिएट में और फिर इसे मैं माइनस में लेके जाऊँगा कुछ ऐसे।
और जो मिड पॉइंट है उससे भी मैं थोड़ा बढ़ा दूंगा एंड फेदर को हम लोग हंड्रेड पे सेट कर देंगे। तो बिफोर आफ्टर बहुत ही मिनिमल चेंजेस है, बट यही जो मिनिमल चेंजेस होते हैं ना, छोटी छोटी चीज़ें जो बहुत बार हम लोग मिस आउट कर देते हैं और फिर हम सोचते हैं यार मेरा वीडियो cinematic क्यों नहीं लग रहा। तो ये सब जो चीज़ें हैं बहुत ही सिंपल है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब जो नेक्स्ट चीज़ हमें करनी है वो one of the most underrated चीज़ है, जो कि है ऐड करना एक बहुत ही अच्छा सा म्यूज़िक, एक फील डेवलप करने के लिए हमारे cinematic शॉट के लिए। अब मेरे पास यहाँ पर ऑलरेडी एक म्यूज़िक है और अगर मैं म्यूज़िक की बात करूँ तो एक जो वेबसाइट है जिसके बारे में बात करना चाहूँगा, बाय the way ये स्पॉन्सर्ड नहीं है बिल्कुल भी, और वो वेबसाइट है ये अपबीट डॉट आई ओ। तो ये वेबसाइट आप यूज़ कर सकते हो फ्री में। आप लोग अगर आप एक अकाउंट बनाते हो तो फ्री में आप लोग दस गाने डाउनलोड कर सकते हो एवरी मंथ। तो अगर आप यूट्यूब पे हर हफ्ते दो वीडियो भी अपलोड कर सकते हो तो भी आपको आठ ही गाने लगेंगे। तो आप लोग जैसा भी चाहो वैसे ब्राउज़ करो, सुनो, अगर अच्छा लगता है तो डाउनलोड करो और यूज़ करो बिना कोई कॉपीराइट या कोई भी मगजमारी के बिना। और इस वेबसाइट पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे गाने हैं। मेरा यहाँ पर प्रीमियम अकाउंट है, बट अगर आप फ्री अकाउंट भी क्रिएट करो तो फ्री अकाउंट भी यूज़ कर सकते हो। अगेन स्पॉन्सर नहीं है, मैं जेन्युइनली इस वेबसाइट को यूज़ करता हूँ तो इसलिए मैंने आपको सजेस्ट किया है। तो यहाँ से मैंने ऑलरेडी एक म्यूज़िक ट्रैक जो है वो सिलेक्ट किया हुआ है, तो वो मैं ऐड कर दूंगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसा दिखता है हमारा वीडियो इस साउंड के साथ। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट इसमें एक चीज़ मिसिंग है। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो बंदा है ये एक फॉरेस्ट एरिया में वॉक कर रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर बर्ड्स ज़रूर होंगे। तो हम लोग बर्ड्स का जो एक साउंड है वो भी ऐड कर दूंगा मैं यहाँ पर, जो मेरे पास ऑलरेडी है। और इसका जो लेवल है वो मैं काफ़ी नीचे सेट कर दूंगा, अराउंड माइनस फिफ्टीन। तो अब सुनते इसे। तो जैसा कि आप सुन पा रहे होंगे ना, इसमें हमने बर्ड्स की एक आवाज़ भी ऐड कर दी, एक हल्का सा विंड का नॉइज़ है इस म्यूज़िक में, और काफ़ी अच्छा एक सूदिंग फील दे रहा है, काफ़ी नेचुरल फील दे रहा है। तो that is what I really enjoy about this. And finally जो लास्ट चीज़ हम ऐड करेंगे uh, वो होगा वो cinematic बार, जो ब्लैक बार्स आप देखते हो अपने नॉर्मल cinematic वीडियोस में यूट्यूब पर। तो उसे ऐड करने के लिए सिंपली हम लोग एक एडजस्टमेंट लेयर यहाँ पर ऐड कर देंगे जो हमने ऑलरेडी क्रिएट किया था। फिर जाएंगे इफेक्ट्स में और सर्च करेंगे क्रॉप, ऐड करेंगे इसे यहाँ पर, और टॉप और बॉटम से मैं इसे अराउंड टेन या ट्वेल्व परसेंट के अराउंड क्रॉप कर दूंगा कुछ ऐसे। एंड ये अब और भी ज़्यादा cinematic लगेगा। तो चलिए अब इसे सुनते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल टेक्निक्स यूज़ करके हमने किस वे में इस फुटेज को और भी ज़्यादा cinematic बना दिया है। सो, ये थे मेरे पांच टेक्निक्स जिन्हें आप यूज़ कर सकते हो। अपने फुटेजेस के साथ एक्सपेरिमेंट करो, अपलोड करो, मुझे टैग ज़रूर करो ताकि मैं उसे चेकआउट कर सकूँ।
So that is a wrap for today guys. I hope आप लोगों को आज का ये premiere pro tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक कर दे यार, और फॉलो करें मुझे इंस्टाग्राम पर। मेरे सारे इंस्टाग्राम प्रोफाइल के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.